नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने जा रहा हूं वो वीडियो है रियल एंटरटेनमेंट टीवी का और इसका टाइटल है India will produce iPhone 14, is India going to beat China. तो ये जो iPHONE-14 प्रोड्यूस करने वाला है इंडिया, वो टाटा के साथ मिलकर करेगा, यानी कि एक तरह से टाटा जो है वो iPHONE-14 मैन्युफैक्चर करने वाला है और ये इंडिया के लिए बहुत बड़ी बात है। यहां से iPHONE-14 पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किए जाएंगे, तो जाहिर है इसके बहुत सारे असर हमारी इकोनॉमी से लेकर रोजगार से लेकर और बहुत सारी चीजों पर पड़ेगा। तो आइए देखते हैं भाई कि पाकिस्तान के लोग इस अचीवमेंट पर क्या कह रहे हैं।
मैं इसी हवाले से आज वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। iPHONE-14 की बात करें, क्या पाकिस्तान में लॉन्च हो चुका है?
जी, पाकिस्तान में अभी लॉन्च नहीं हुआ ऑफिशियल।
ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ। इंडिया में ये लॉन्च हो चुका है और ये बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि उसकी मैन्युफैक्चरिंग अब इंडिया में की जाएगी। आखिर आप क्या समझते हैं कि जब मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में की जाएगी, पहले नंबर पे ऐसी क्या रीज़न है कि इंडिया में वो आईफोन जैसी बड़ी कंपनी, एप्पल जैसी बड़ी कंपनी अपने मोबाइल्स को मैन्युफैक्चर कर रही है, इसकी क्या रीज़न है? और दूसरे नंबर पर मुझे ये बताना है कि जब इंडिया में वो मोबाइल बनेंगे, iPHONE-14 की बात करें, तो क्या हम उन्हें वहाँ से इम्पोर्ट करेंगे या नहीं?
देखें, बात यह है कि इंडिया में जो कंपनी लॉन्च होती है, आ, कोई भी लगा लें, इंटरनेशनल ब्रांड, आईफोन हो गया, सैमसंग हो गया, सबसे पहले जो होता है कि उनकी गवर्नमेंट की तरफ से जो उनको पॉलिसी अच्छी दी जाती है, ठीक है, कि हमारे मुल्क में आएँ, आप बिजनेस करें, ठीक है, उससे लोगों को भी जो है ना वो फ़ायदा होता है, उनकी जो है प्राइस कम होती है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है।
ये सॉरी आपकी बात कर रहा हूँ, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि देखें किसी कंपनी को हम फ़ायदा देंगे, मतलब हमारी किसी भी कंट्री के गवर्नमेंट फ़ायदा देगी तो ही वो इधर आएगी ना, तो ये बात हमारी गवर्नमेंट को क्यों नहीं समझ?
जी बिल्कुल ऐसे नहीं, वो, है, वो कर नहीं ना सकती। आप देखें लास्ट 2010 में नोकिया कंपनी ने प्लांट लगाना चाहा कि हम पाकिस्तान पाकिस्तान में लगाना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है मोबाइल लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं।
पाकिस्तान
नोकिया उस टाइम उरूज पे भी था। तो यहाँ पे जो प्रेसिडेंट था सदर जरदारी, उन्होंने कहा था कि जी एटी परसेंट हमारा और बीस परसेंट जो आपका।
ठीक है, मतलब कमीशन वाले सी,
तो उनको ये पॉलिसी समझ में नहीं आई। उन्होंने कहा जी कमीशन वाले, यही कमीशन में है इंडिया में। उन्होंने कहा जी, इंडिया वालों ने कहा जी एटी परसेंट आप रखें, बीस परसेंट हम, आप आएँ बिजनेस, बाद में जो भी होगा आप उसको बढ़ा भी लें। अब ये चीज़ें नहीं है। अभी देखें आप, ये रिसेंटली अभी इमरान खान की गवर्नमेंट थी, उन्होंने कुछ अच्छे स्टेप लिए, जिसमें आप ओप्पो है, बाकी अदर चाइनीज़ ब्रांड है, उन्होंने उन्होंने इधर आके मतलब जो है ना पॉलिसी अच्छी मिली।
चाइनीज़ ब्रांड ही ज़्यादा आते हैं।
इसी तरह अगर आप एप्पल, एप्पल एक बहुत बड़ा ब्रांड है और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा यूज़र हैं।
अच्छा, मुझे ये भी बताएं, आप तो मोबाइल सेल करते हैं, मुझे थोड़ी सी कीमत का भी बताएं और दूसरे नंबर पे ये बताएं सबसे ज़्यादा ट्रेंड किस मोबाइल का चलता है पाकिस्तान में?
देखें आप एप्पल जो है ना इस टाइम मार्केट अगर देखा जाए ना, ये जितने भी शॉपकीपर है या हम, हमें profit होता है एप्पल में, हम सेल भी ज़्यादा है, ठीक है, और बाइंग भी उसकी ज़्यादा है, और शॉपकीपर अगर बेचता भी ना तो उसको उसमें profit मार्जिन भी बचता है।
ट्रेंड भी वो सेल भी ज़्यादा होता है, कीमत क्या है उसकी?
कीमत आप देखें अब अभी ऑफिशियली उसकी यहाँ पे कुछ कंफर्म नहीं पाकिस्तान में प्राइस है, चार लाख साठ हज़ार रुपये में लॉन्च होना था, आज उसकी प्राइस है जी छः लाख कुछ समथिंग है।
छः लाख। ये मुझे, मैं अपनी तरफ से आइडिया लगा गया था तीन लाख के राउंड अबाउट होगा, लेकिन ये छः लाख बता रहे हैं।
ये आपको मैं बता रहा, अभी अभी मेरे पास प्राइस है, उसकी रीज़न क्या है? देखिए ऑफिशियल आपको पता है कि एप्पल पाकिस्तान में जब ऑफिशियल आता ही नहीं तो प्राइस कैसे लॉन्च होगी।
अब मैं आपको इंडिया का बताऊं, इंडिया का बताऊं, इंडिया में ये साठ हज़ार iPHONE-14 की बात कर रहा हूँ, सिंपल की प्रो या प्रो मैक्स की बात नहीं कर रहा, साठ हज़ार का।
जो बंदा
अब कुछ लोग कहेंगे कि जी उनकी करेंसी का वैल्यू ज़्यादा है तो वो तो अब साठ साठ एक सौ बीस और वन एटी का हो जाएगा।
नहीं
अगर ये
भाई उनकी मैंने पहले बताया, उनकी पॉलिसी बहुत अच्छी है, वो आपकी अपनी अवाम को रिलीफ देते हैं। अब देखें, अब रिसेंटली ये ये हाल है मोबाइल बिज़नेस का। आप देखें जो जो पाकिस्तान में असम्बल हो रहे हैं, यहाँ पे इतने ज़्यादा टैक्स हैं कंपनियों के लग, लग चुके हैं क्योंकि डॉलर बहुत ज़्यादा चला। अब एक तीस हज़ार वाला मोबाइल जो है ना फोर सिक्सटी फोर रैम जो कि बीस हज़ार रुपये में मिलता था, अब वो तीस हज़ार रुपये में, यानी कि आप एक आम बंदे की जो है ना वो बाइंग पावर बाइंग नहीं है उसकी।
पाकिस्तान में सब एंड्रॉयड की बात की जाए, अगर सबसे सस्ता, अगर मैं कहूँ कि यार मैंने सबसे कम प्राइस में मोबाइल लेना, वो कितने का मिलेगा?
भाई इस टाइम पे अगर आप सबसे सस्ता जो आप अच्छा थोड़ा कहते हैं ना सस्ता, इस टाइम पे इस टाइम पे कम से कम सस्ता सोलह हज़ार से कम कोई नहीं है।
अच्छा नहीं, बस मैं कहूँ यार जो भी है बस सबसे सोलह हज़ार का कम से।
सोलह से सत्रह, जो कि पहले जो था ना आपको बारह दस बारह हज़ार रुपये में मिल जाता था, अब वो सिस्टम नहीं है।
अब मुझे ये बताएं कि जब आईफोन मैन्युफैक्चर होगा, उसका असेंबलिंग होगी उसकी इंडिया में, तो फिर हम यहाँ इंपोर्ट करेंगे नहीं? हमारी तो इंडिया के साथ ट्रेड ही बंद है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो नहीं रही,
देखें पहले भी ये था कि इंडिया से हम जो है ना वो हमारा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट नहीं होती, इंडिया से हम नहीं मत अदर कंट्री जैसे दुबई है, वो दुबई से दुबई से मंगवा लेंगे, ठीक है।
तो आईफोन के बगैर तो यहाँ के लोग रह नहीं। अच्छा, यानी वो मोबाइल पहले दुबई जाएगा, उस पर टैक्स लगेंगे, फिर हम वहाँ से यहाँ मंगवाएंगे, लेकिन अपनी ज़िद में टैक्स को कम नहीं करेंगे।
हाँ दुबई से, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे नहीं करेंगे। आप देखें एक लाख से ऊपर टैक्स है, अगर आप आईफोन इलेवन ले लें, अब पी टी अप्रूव करवाने चले लाख लाख से ऊपर उसका टैक्स है। अब वो बंदा कैसे लेगा? मैंने अगर कमेटी डाली है, मेरा मेरा शौक़ है, मैंने यार आईफोन लेना है, ठीक है, उसमें मैंने कहा चलो यार सत्तर अस्सी हज़ार में मैं फ़ोन ले लेता हूँ। अब सत्तर अस्सी हज़ार में मैं फ़ोन लेता हूँ, non P T I P T I करवाने जाता हूँ तो लाख से ऊपर है। अब लाख मैं कहाँ से लेके जाऊँ? या यहाँ पे ये होगा कि मोबाइल को भी जो बिज़नेस कर रहे हैं उनको भी लॉस है और कस्टमर भी कम है आपका, यानी कि मार मोबाइल इंडस्ट्री आपकी बिल्कुल डेड है ये गवर्नमेंट पाकिस्तान में।
पाकिस्तान। अब अगर देखें, मैं ये कड़वी बातें जो लोग कहते हैं तो वो ठीक है, अगर मैं कहूँगा आप मुझे ये बता दें कौन सी इंडस्ट्री जो सी है वो अच्छी चल रही है, मुझे ये बता दें। आपने कहा मोबाइल इंडस्ट्री कम है या नहीं फ्लॉप है,
कोई भी इस टाइम ओवरऑल देखा जाए ना तो ओवरऑल पाकिस्तान में बिल्कुल जो है ना वो हालात ठीक नहीं है बिज़नेस के लिहाज से ओवरऑल।
ठीक नहीं है। देखें, अब आप शॉपकीपर हैं, आपने हर बिज़नेस करना है, हम यूथ हैं, हमने पाकिस्तान को बेहतर करना है। मुझे आप बैठ के सोचते तो होंगे, आपस में डिस्कशन भी करते होंगे, यार अगर ऐसे हो जाए, अगर ये हो जाए तो फिर हमारी जो मोबाइल इंडस्ट्री है वो बेहतर हो जाएगी।
ऐसे ही
क्या ऐसा होना चाहिए?
यार देखो बात पहले है एप्पल का, मैं भी ये मैं भी ये खुद मेरा भी अपनी ये है कि यार यहाँ पे एक एप्पल स्टोर होना चाहिए, ऑफिशियल पाकिस्तान में होना चाहिए। बिज़नेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आप इंडिया दुबई इंडिया दुबई में अब यहाँ पे ये होता है कंपनी जिस तरह आई है, ओप्पो है या जितने भी ब्रांड है, ठीक है, उनको उनके साथ पॉलिसी ऐसी बनाई जाए ताकि उनको भी जो है ना वो टैक्स कम और आगे जो आवाम को भी वो रिलीफ दे सके मोबाइल की प्राइस की मद में, ठीक है, यानी कि पंद्रह सोलह हज़ार रुपये
बहुत बिजनेस है, बहुत बिजनेस है। मेन पर्पस मेन पर्पस यही होना चाहिए जो हमारी आवाम है उसको रिलीफ मिले।
हाँ वो उसको रिलीफ मिले, वो किसी भी मद में। सस्ते फ़ोन है, हर बंदे की शौक़ होता है कि यार मैंने फ़ोन परचेज़ करना है यार, तो उसको जब वो आता है मार्केट में तो वो बीस हज़ार वाला फ़ोन जब सुनता है वो जी इसकी रैम क्या टू जी बी थर्टी टू, नहीं यार फोर सिक्सटी फोर चाहिए भाई, वो तीस हज़ार प्लस में है। अब वहाँ पे वो कहता नहीं मेरे पास इतने पैसे नहीं है भाई, तो इसका मतलब वो वापस चला जाता है कि चलो ये एक बात की बात है, जब रेट सस्ता होगा तो फिर ले लेंगे। यानी कि उसमें क्या लॉस हमें भी होगा, हमें ज़ाहिर है बिज़नेस ख़त्म हो गया समझ ले बिज़नेस जो है ना इस टाइम पे।
बिजनेस कम होगा,
तो ये गवर्नमेंट को चाहिए कोई अच्छी पॉलिसी लेके आए भाई, अवाम का कुछ ख्याल करें।
ऐसे ही है। देखें जी, हम अक्सर प्रोग्राम करते हैं कभी महंगाई पे कभी किस चीज़ पे, लेकिन ये अगर बात की जाए मोबाइल इंडस्ट्री की तो ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इससे बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करते हैं पाकिस्तान में हम लोग। अगर इस पर फोकस करेंगे, यहाँ पर हम इंटरनेशनल ब्रांड्स को बुलाएंगे, इंटरनेशनल कंपनीज़ को बुलाएंगे कि यहाँ पर आप कर मैन्युफैक्चरिंग करें और हमारी जो अवाम है, हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं उन्हें सहूलत देंगे, तो डेफिनेटली पाकिस्तान को बिज़नेस भी मिलेगा और पाकिस्तान की अवाम को सहूलियात भी मिलेंगी।
बहुत ज़्यादा, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं मोबाइल यूज़ करने, बहुत से
बात है, हर बंदे का शौक है और हर बंदे की मजबूरी है।
देखें यहाँ पे मेरी शॉप है, मेरा यहाँ पे लाख से ऊपर रेंट है, ठीक है, और एक अच्छी जगह में बैठा हूँ, आपको पता है फीस सेंटर पूरी दुनिया में मशहूर है फीस सेंटर। यहाँ पे हर
पाकिस्तान का मैं समझता हूँ कि नंबर वन मार्केट है मोबाइल का।
यहाँ पे जितने भी शॉपकीपर कम से कम उसके बाद तीस पैंतीस लाख रुपए का जो सामान होता है रिटेल के, रिटेलर होलसेलर को तो उससे भी ज़्यादा होता है। यहाँ आप अंदाज़ा लगा लें कितना यहाँ पे अंदाज़ा लगा लें कितना बिज़नेस है मोबाइल्स का, ठीक है।
अभी एक नॉर्मल शॉपकीपर की बात कर रहे हैं।
तो ये आप ये अंदाज़ा लगा लें जिस तरह आईफोन की बात की है, इतने ज़्यादा टैक्सीज हैं, बाकी मोबाइल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए हुए हैं। अभी रिसेंट अभी आज फिर यही खबर है कि जी प्राइसेस और ऊपर चली जाएंगी। जो तीस हज़ार वाला फ़ोन है वो चालीस,
मैं तो बड़ा शौक, मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ ये सुन के। मुझे ये था तीन लाख या तीन लाख चालीस हज़ार का मेरा एस्टीमेट था।
भाई आज की ऑफिशियल चालीस काल का ये था कि चा, चार लाख साठ हज़ार रुपये आज की लिस्ट क्या है जी, छः सौ ऊपर है। ये पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ।
छः लाख का आईफोन मिलेगा
अब ये है कि अब जो बंदा बाहर से इंपोर्ट करेगा ना, इन केस अगर दुबई से करेगा उसकी अपनी प्राइस होगी, उसकी अपनी आ, वो बहुत ज़्यादा कोई शौकीन होगा, उसने लेना आईफोन ट्वेल्व प्रो, तो उसने उस वो छः लाख रुपये फोर्टीन जो है वो आप खर्च लेगा पैसे, अदरवाइज़ वो ये सोचेंगे यार प्राइस कम होगी फिर ले लेंगे, जब आएगा तो जब इस पता चलेगा जो असल प्राइस क्या होगी फिर फिर अदरवाइज़
वो भी उसके बाद टैक्स लगेंगे फोर्टीन फोर्टीन तो फिर लेंगे। बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके, अथेंटिक बातें इनसे सुनने को मिली और मैं कुछ बातें सुनकर हैरान भी हुआ, प्राइस सुन के ख़ास तौर पे मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ जी। अच्छा, अब मैं किसी और से बात करता हूँ इस हवाले से। बहुत शुक्रिया।
थैंक यू, शुक्रिया।
अस्सलाम।
यार प्राइस सुन के तो मैं भी हैरान हूँ, क्योंकि अगर करेंसी डाउन भी है लेकिन डॉलर महंगा हो गया है ना, तो डॉलर की वजह से शायद ये होगा। लेकिन अगर यही इंडिया से इंपोर्ट करते अगर, तो शायद इन्हें सस्ता पड़ता, क्योंकि अगर इंडिया से इंपोर्ट करते तो हो सकता था मे भी सस्ता पड़ता। और वैसे देखा जाए ना कि इंडिया से बिजनेस बंद करके इन्होंने क्या-क्या कांड किए। देखिए अब ये मोबाइल वाला ही गया भाई, सबसे बड़े दुनिया के टॉप थ्री मोबाइल मैन्युफैक्चरर्स में से इंडिया भी आता है।
ठीक है, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो जाहिर सी बात है, ठीक है, हमारे यहाँ भी मोबाइल की खपत बहुत ज्यादा है, लेकिन हम यहाँ से एक्सपोर्ट भी करते हैं। और दुनिया के दो बड़े मोबाइल, बड़े ब्रांड्स जो हैं मोबाइल के, एप्पल और सैमसंग, इन दोनों की फैक्ट्रीज हमारे यहाँ मौजूद है। इनफैक्ट सैमसंग की तो दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री यहाँ पर मौजूद है। अब देखिए पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ है, मोबाइल के चक्कर में नुकसान हुआ। I think जहां तक मैंने कहीं पे पढ़ा था कि साउथ ईस्ट एशिया का हुंडई कार का सबसे बड़े ऑटोमेकर का हमारे पास आ, क्या कहें स्पेयर पार्ट्स का सबसे बड़ा हब है हमारे यहाँ, सबसे बड़ा। तो आप सोचिए कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को भी कितना फायदा होता पाकिस्तान को अगर हमारे यहाँ से चीजें आप हुंडई की इंपोर्ट करते, मतलब बिजनेस करते आप हमारे यहाँ से। आपने अपने मेडिसिन जो फार्मा सेक्टर है उसकी बैंड बजा दी, क्योंकि कच्चा माल हमारे यहाँ से जाता था वो भी गया, इसकी वजह से वहां दवाइयां जो है वो 30 से 35% महंगी हो चुकी हैं ऑलरेडी। आपने अपने टेक्सटाइल सेक्टर की वाट लगा दी, क्योंकि कॉटन आप हमारे यहाँ से इंपोर्ट करते थे और उससे आपका टेक्सटाइल सेक्टर बढ़ रहा था, लेकिन वहां भी आपने क्या कहें कि अपने ही पैरों को कुल्हाड़ी पे मार लिया। इसके अलावा बाकी और भी कई चीजें इंपोर्ट होती थी आपके यहाँ, हमारे यहाँ से, जैसे शक्कर। अब आप गेहूं के लिए मारे मारे फिर रहे हो तो हो सकता था गेहूं भी हमारे यहाँ से चल जाता, वीट।
मुल्क को भिखमंगा बना दिया। अब हम इंडिया से कपास लेंगे और हमाद अजहर कह रहे हैं कि चूंकि वहां सस्ती होती है। अबे तो हम तो खुद बनाते थे, हमें तो फ्री में भी मिले तो महंगी है, वो हमारी वाली कहां गई? हम चीनी के पैदा करने वालों में से थे, चीनी खत्म हो गई और अब हम इंडिया से चीनी ले रहे हैं क्योंकि चीनी वहां से सस्ती है। और भाई सबसे सस्ती भी बहुत महंगी पड़ेगी।
अब सोचिए कि कितना बड़ा नुकसान किया है आपके पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने भारत के साथ बिजनेस बंद करके। इसका अंदाजा अभी आपको लग रहा होगा, लेकिन इसका जो असल रिजल्ट है ना वो अभी साल डेढ़ साल बाद आएगा, अगर <laughs> कारोबार दोबारा शुरू नहीं होता है तो। और मुझे नहीं लगता कि कारोबार अब दोबारा शुरू होगा, मुझे लग नहीं रहा ऐसा। चलिए आगे देखते हैं।
अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
साहब नदीम।
आपकी यहाँ पर शॉप है या फिर आप ख़रीदने वगैरह आए हैं?
नहीं, शॉप है इधर भी।
शॉप है। मुझे इसी हवाले से मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि आईफोन की कीमत, अगर बात की जाए कीमत की, इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग की बात की जाए, ऐसी बड़ी कंपनियाँ पाकिस्तान में आके मैन्युफैक्चरिंग क्यों नहीं करती, आप क्या समझते हैं?
सर हम तो यही समझते हैं कि ये उनको चाहिए इधर आके काम करना चाहिए।
वो तो चाहते हैं, ज़ाहिर बात है, हर बिजनेसमैन चाहेगा कि मेरा हर कंट्री में बिजनेस हो, अगर नहीं हो रहा क्यों नहीं हो रहा?
सर वो इसलिए नहीं हो रहा कि मुल्क के आपके हालात तो आपके सामने ही है।
ठीक है,
कुछ हालात सैलाब की वजह से दुनिया परेशान है, कुछ कारोबार की वजह से दुनिया परेशान है, कुछ ये टैक्सेस लगा दिए हैं हुकूमत ने कि छोटा जो तबका है वो तो डूबता ही जा रहा है।
ठीक है, ठीक है, ऐसे ही और फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही हैं अगर कोई बिजनेस करना। अच्छा, इंडिया की बात करें, वहाँ पर आईफोन बनने जा रहा है, यानी आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है, तो क्या हम वहाँ से अब आप भी ख़रीदते हैं और आगे सेल करते हैं, तो मुझे बताएं फिर वहाँ से इंपोर्ट करेंगे,
सर ज़ाहिरी बात है जहाँ से बिज़नेस आपको रिलीफ मिलेगा, कुछ अच्छी प्राइस मिलेंगी तो आप तो जाएंगे, मार्जिन मिलेगा तो आप जाएंगे ना।
मार्जिन मिलेगा? बिल्कुल
आप आप दुबई से मंगाते हैं या यूके से मंगाते हैं, किसी जगह से भी आप अपना माल मंगाते हैं, वो आपका पता है कि मुल्क में जो टैक्स है वो सारे चार्जेस करके फिर ही आपको इस चीज़ का बेनिफिट मिलता है ना।
ठीक है, मोबाइल इंडस्ट्री की बात की जाए, पाकिस्तान में क्या हालात हैं मोबाइल इंडस्ट्री के?
सर अभी तो सब हालात जो है ना ट्वेंटी फाइव परसेंट ही है, क्योंकि हालात
परसेंट मतलब फिफ्टी परसेंट से भी कम है, हालात बेहतर नहीं है।
कम आ गए हैं, क्योंकि क्योंकि कस्टमर तो है नहीं इतने, सब कस्टमर तो अब ज़ाहिर बात
किस वजह से नहीं है? शौक तो मुझे भी है, आपको भी है, हर एक को शौक है कि बेहतर से बेहतर मोबाइल।
सर है तो, लेकिन ये मुल्क के हालात की वजह से भी है। आप आप खुद ही जानते हैं, आप मीडिया वाले हमसे ज़्यादा आप जानते हैं, लेकिन हम क्योंकि हम खुद परेशान हैं, क्योंकि थर्टी फाइव बहुत ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी फाइव तक हमारा जो है ना, जहाँ फिफ्टी था फिफ्टी फाइव था, अभी कम होता जा रहा है।
मुझे ये बताएं, आईफोन की आपके ख्याल में फोर्टीन की, iPHONE-14 की बात कीजिए, क्या कीमत है अभी? अभी बेशक लॉन्च नहीं हुआ लेकिन नेट पे कीमत आ जाती है।
सर वो तो मुझे इससे इसका इतना आइडिया नहीं है, वो तो मुझे इतना आइडिया नहीं, लेकिन इसलिए कि अभी प्राइस जो है ना वो अभी ऊपर नीचे हो ओपन, ये चीज़ है बस।
एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, ओपन नहीं हो रही अभी, प्रॉपर ओपन नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा आपसे बात करके। अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
आपका नाम क्या करते हैं?
मेरा नाम मसूद है, मैं एसेसरीज़ का काम करता हूँ मोबाइल की।
एसेसरीज का काम करते हैं। अभी आप आपने ये जो एसेसरी पकड़ी है कौन से मोबाइल की है?
ये 14 प्रो मैक्स की, iPHONE-14 प्रो मैक्स की,
तो ये तो अभी पाकिस्तान में आया ही नहीं है।
ये अभी आने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला, और ये इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है पाकिस्तान में।
अच्छा, इसी चीज़ पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ iPHONE-14 पे।
इस
मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में इसकी ये बनता क्यों नहीं है, आपको क्या लगता है?
ये पाकिस्तान में इस इसके बहुत सारे हमारे मतलब जो सियासतदान हैं इनकी नाकामियाँ भी है, क्योंकि ये इंडिया में ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है सात तारीख़ को, और पाकिस्तान में अभी तक नहीं लॉन्च हुए। ये हमारे
और इंडिया में लॉन्च तो हो चुका है, अब इंडिया में ये बनेगा भी, मैन्युफैक्चरिंग भी इसकी वहाँ पे होगी, फिर हम वहाँ से ख़रीदेंगे, इंपोर्ट करेंगे वहाँ से।
हमें वैसे इम्पोर्ट तो करना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान में है नहीं है, बिजनेस है, और हर मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए, चाहे वो इंडिया हो चाहे वो जो भी हो, हमारे हर मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए।
बिजनेस है, ज़ाहिर बात है। ख़ास तौर पे तल्लुकात बाद में आते हैं, सबसे पहले अगर बात की जाए बिजनेस है, कारोबार करना है, कारोबार तो हमें करना ज़रूरी है।
अगर सबसे पहले तो हमें ये चाहिए कि अपने पाकिस्तान में बनाए, लेकिन ये पाकिस्तान की बहुत, पाकिस्तान के सियासतदानों की और हमारे ख़ुद अपनी मतलब इतनी ज़्यादा नाअहली है कि हम ख़ुद इसको मतलब एहतजाज वगैरह कुछ नहीं करते, कंपनीज वगैरह नहीं आती, कुछ भी नहीं आता है, इसलिए इस वजह से हम बाहर मुल्कों से ये मंगवाते हैं।
यहाँ इस तरीके से कंपनीज आती नहीं है इस वजह से।
और अभी ये पाकिस्तान में लॉन्च ही नहीं हुआ है, लेकिन इसकी इतनी डिमांड है कि मैंने यहाँ से पहले ले चुका हूँ। ये कवर वगैरह, इसके गिलास वगैरह सब ले चुका हूँ, मेरे पास पड़े हुए अभी इंशाल्लाह।
आपको कीमत का पता है, अंदाज़ा होगा, आपने पूछा ही होगा किसी के कितनी कीमत है।
कीमत तो फ़िलहाल अंदाज़ा नहीं है, लेकिन ये तकरीबन तीन साढ़े तीन लाख तक होगा,
ये छः लाख आगे, ये एक शॉपकीपर से मैं बात कर रहा था थोड़ी देर पहले, वो कहते हैं ये छः लाख के राउंड अबाउट आएगा।
इसका तो अंदाज़ा नहीं है अभी फ़िलहाल, लेकिन।
अच्छा, और इंडिया की अगर बात करें वहाँ पे ये साठ हज़ार से शुरू होगा, साठ आप फिर भी अंदाज़न अस्सी हज़ार, एट्टी थाउजेंड कह लें, सिक्सटी टू एट्टी थाउजेंड पे मिलेगा, और यहाँ पे ये मिलेगा फोर टू सिक्स लाख के राउंड अबाउट। इतना फ़र्क क्यों है?
ये एक तो हमारा पैसा जो है वो भी बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है।
वो तीन गुना आप कह लें, अगर let's suppose वहाँ पे सिक्सटी का तो वहाँ यहाँ पे वन एटी का होना चाहिए ना, तीन गुना उनका पावर है पैसे की, तो वन एटी का होना चाहिए, ये तो फोर का हो गया।
वहाँ पे उनके मतलब सियासतदान और सब जो है पार्टियाँ, इसके अलावा पार्टियों के अलावा आवाम जो है वो अपने मदद आप भी कर रही है और वैसे कंपनी भी बहुत ज़्यादा कर रही है।
मैं आपको उसकी रीज़न मैं थोड़ी सी रीज़न बताता हूँ। उसकी रीज़न ये है, एक तो बनेगा जब वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग वहाँ पे होगी तो ज़ाहिर बात है टैक्स नहीं लगेगा।
जी, तो उस वजह से टैक्स नहीं लगेगा और वहाँ पे सस्ता होगा उस वजह से। यहाँ पे टैक्सेस एक के बजाय डबल टैक्स लग गए, डबल टैक्स।
एक दफ़ा पहले टैक्स आपको चीज़ का देना पड़ता है, उसके बाद जब पाकिस्तान में वो आती है वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट टैक्स लेती है, उसके बाद जब वो मार्केट में आती है तो फिर दोबारा से एक टैक्स।
जी जी, यहाँ पे हर चीज़ पे टैक्स है और एक टैक्स भी नहीं है, सुपर टैक्स है, सुपर के अलावा और टैक्स है, हज़ारों टैक्स है, किस किस का टैक्स बंदा अदा करे। जो चीज़ चमन बॉर्डर से वहाँ पे मतलब टैक्स वगैरह नहीं है, ब्लैक पे मिलती है, नॉन कस्टम पे मिलती है, जो वहाँ पे दस हज़ार पंद्रह हज़ार की मिलती है, वो हमें लाहौर से, हम यहाँ से मनसेरा कारोबार के लिए सामान लेके जा रहे हैं, वो यहाँ पे तकरीबन चालीस से पचास हज़ार पे, साठ हज़ार पे मिल रही है।
इतना फ़र्क है।
इतना बड़ा फ़र्क है। चमन बॉर्डर से अगर बंदा मंगवाए, लेकिन चमन बॉर्डर हर कोई जा नहीं सकते, थोड़ी सख्ती है
वो एक तो जा नहीं सकता दूसरे नंबर पे, या वहाँ पे फिर वो टैक्स टैक्स पेड नहीं होता तो फिर वो हम यूज़ नहीं इस तरीके से करते, स्मगल जो होता है ना,
जी, वो उसके स्मगल के हिसाब से तो उसकी डिमांड फिर बहुत कम हो जाती है। मतलब आवाम यही बोलते कि ये चोरी का सेट है, टैक्स होना चाहिए।
हाँ टैक्स होना चाहिए, टैक्स पेड होना चाहिए।
जी
ठीक है, अच्छा, बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा आपसे बात करके। ये एसेसरीज़ का काम करते हैं और इन्होंने iPHONE-14 के पहले से ही कवर वगैरह लेके रख लिया और इनका कहना है कि बहुत ज़्यादा डिमांड है इस चीज़ की, लेकिन जब लोगों को रेट का पता चलेगा शायद ये आपके बहुत कम सेल होंगे,
नहीं, इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान भी लॉन्च करेगी।
लॉन्च करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया।
मेहरबानी।
अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
शाम सर मोहम्मद शफीक सर।
यहाँ पे शॉप है आपकी?
जी सर मेरा एसेसरीज़ का काम है सर, मोबाइल सेल परचेज भी है सर।
एसेसरीज़ का, मोबाइल सेल परचेज का काम है। मुझे ये बताएं कि मोबाइल मार्केट की अगर बात की जाए, मोबाइल इंडस्ट्री की बात की जाए, कैसा बिजनेस जा रहा है? ठीक जा रहा है?
सर बिजनेस अल्लाह का शुक्र है, लेकिन ना थोड़े से टैक्सेस की वजह से हम थोड़ा परेशान हैं, ताजर बरादरी वगैरह कुछ पीछे माल स्टक हुआ हुआ है तो इस वजह से हम थोड़ा परेशान हैं।
ठीक है, टैक्सी ज़ाहिर बात है इस वजह से लगते हैं कि यहाँ पे जब मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती, यहाँ पे कोई चीज़ बनती नहीं है, जब बाहर से आती है, किसी दूसरे कंट्री से आती है तो टैक्स तो लगेंगे। यही मेरा आज का टॉपिक है कि पाकिस्तान में कोई बड़ी कंपनी, ख़ास तौर पे एप्पल की बात की जाए, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग क्यों नहीं करती?
सर इसलिए मैन्युफैक्चरिंग देखें, अब सैमसंग की ब्रांड है, वो पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग कर रही है ना, उसके साथ कवर्स आ रहे हैं ना चार्जेस आ रहे हैं, और उसके हफ्ते बाद कंप्लेन आने लग जाती हैं।
जो पाकिस्तान से बन गया था, उसकी रीज़न क्या है आपके ख्याल में?
जी पाकिस्तान में आ रहा है बंद।
आप तो काम करते हैं ना, आपके ख्याल में कोई तो रीज़न होगी।
सर I don't know, लेकिन ना मसले आ रहे हैं इसमें ना, काफ़ी ब्रांड में ना इनमें मसले आ रहे हैं। वो पहले से बाहर से मॉडल्स आते थे, टैक्स लगते थे, टैक्स तो वो भी लग रहे हैं, ठीक है ना, टैक्स लग रहे हैं, वही पर टैक्स लग रहे हैं, बल्कि और महंगी हो रही चीज़ें, लेकिन चीज़ में कंप्लेन्स आ रही हैं।
ठीक है, अच्छा, यहाँ पे बन के भी टैक्स लग रहे हैं।
हाँ हम दस मोबाइल बेचते हैं तो दस मोबाइल के आठ में कंप्लेन्स आती हैं, दो मोबाइल से ही चलते हैं।
ठीक है, ये अभी इनसे सुनने जो पाकिस्तान में बन,
जी पाकिस्तान में बन रहे हैं सर।
ये भी एक सोचने वाली बात है कि अगर प्लांट लगता है, let's suppose अगर किसी भी कंपनी का प्लांट लगता है तो वहाँ हम उस तरीके से प्रॉपर उसे काम करें, परफॉर्मेंस देंगे तो ही हमारा इमेज भी बेहतर जाएगा। आप ये बताएं इंडिया में।
अच्छा, बीच में रोक रहा हूं, देखिए बनाने वाले कौन होंगे?
पाकिस्तानी होंगे, एक आध ऊपर अपर लेवल मैनेजमेंट में बैठे होंगे। तो देखिए बेईमानी करनी तो आप लोगों की पुरानी आदत है, और ये मैं ऐसे नहीं कह रहा, इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सना अमजद का एक वीडियो किया था, उसमें चावलों के ऊपर था, तो उन्होंने कहा कि जी आ, कुछ दिनों तक चावल अच्छा भेजते हैं, अच्छी क्वालिटी का जो प्रॉमिस करते हैं वही भेजते हैं, उसका उसमें कर देते हैं मिलावट शुरू, तो बेईमानी करने लगते हैं। तो मुझे लगता है कि इस तरह सैमसंग के मोबाइल में भी यहाँ पे मिलावट होती है, क्वालिटी कंट्रोल नहीं, अरे पास कर दो यार, ओके कर दो यार, कोई बात नहीं यार, यहाँ पे किसको पता चलता है, सब खरीद लेंगे, ये वाली चीज़ें। जबकि इंडिया में ऐसा बिल्कुल नहीं है। इंडिया में क्वालिटी कंट्रोल इतना ज़बरदस्त है कि आपको आइडिया भी नहीं है। कंपनी मतलब जरा सा दाग भी लग जाए ना तो वो फौरन रिजेक्ट कर देती है कि बॉस ये मार्केट में नहीं जाएगा बिकने, क्योंकि उनको अपने ब्रांड की बहुत चिंता है यहाँ पर। और चूंकि यहाँ पे परचेजिंग पावर बहुत ज्यादा है ना, खरीदने वाले बहुत ज्यादा लोग हैं, तो इसलिए कंपनीज को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ता है कि बिल्कुल जरा सा भी नुक्स ना रह जाए, जरा सी भी कमी ना रह जाए, तो इसलिए है।
iPHONE-14 की मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है, यानी वहाँ पे प्लांट लगेगा और इस तरीके से वहाँ पे मोबाइल बनेंगे और पूरी दुनिया में सेल होंगे।
हम्म हम्म।
क्या समझते हैं आप भी वहाँ से फिर इंपोर्ट करेंगे?
जी सर, ज़ाहिर बात है हम ऐसे ही करेंगे, लेकिन पाकिस्तान में होना चाहिए ऐसा सिस्टम, सारे मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए, लेकिन चीज़ भी सही रिलायबल मिले ना आपको, यहाँ पे चीज़ अच्छी मिले, लेकिन यहाँ पे चीज़ यहाँ पे संभल हो, हम यहाँ से, लेकिन टैक्स भी वही लग रहे हैं जो बाहर से आते हैं, टैक्स वही लगते हैं, यहाँ से संभल हो रहे हैं टैक्स भी वो लगते हैं, ठीक है ना। बाद में
आप, आप भी यही काम करते हैं?
जी जी सर, मेरी अपनी ये शॉप है।
शॉप है आपकी। मैं टॉपिक ये है कि पाकिस्तान में आईफोन अपना प्लांट क्यों नहीं लगाती, आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में क्यों नहीं होती, क्या वजह है आपके ख्याल में?
पाकिस्तान है ना हमारे पाकिस्तान जो है ना माशाल्लाह जो है ना ऐसे बिलीव करें कि जो हमारे पाकिस्तान का हाल हो गया है ना, एंड हो चुका है।
नहीं वो तो
आए दिन टैक्स, वो एक साल के अंदर तीसरी दफ़ा तीसरी दफ़ा टैक्स बढ़ गया है।
वजह वजह क्या है टैक्स की, वजह क्या है?
वजह यार ये अब सैलाब आ गया, हमारे पे टैक्स बढ़ गया। पिछले दिनों जो है ना कोई और चीज़ आ जाएगी फिर टैक्स बढ़ जाएगा। ये सिस्टम ऐसे ही है, पिछले वाली हुकूमत खा गई वो टैक्स बढ़ गया, ये ऐसे ही सिस्टम है, ये बस सिस्टम ही है।
यानी कहीं ना कहीं सिस्टम का कुछ ना कुछ खराबी है जिसकी वजह से। आपको नहीं लगता अगर यहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनीज आके अपने प्लांट लगाएंगी, मैन्युफैक्चरिंग करेंगी, तो हमारा जाहिर बात है जब यहाँ पे ही बनेगा।
ओ यार हमारे मुल्क का ना बिलीव करो, खुदा जानता है, इमरान खान हो गया, जो भी हो गए, ये सारे सिस्टम जो है ना बिलीव करें जो है ना पता नहीं समझ नहीं आ रही इसको हुकूमत की।
हम नाम नहीं किसी का, नाम नहीं किसी का, तो कैसे बेहतर होगा आप ही बता दें। कोई हल नहीं, हल होता है ना बंदा सोच, ये पता आपको पता चल रहा है कि वो लोग ठीक नहीं कर रहे, तो हल भी तो कोई होगा।
मैं क्या बताऊं, हल है ही कोई नहीं है भाईजान, इस मुल्क का कोई हल नहीं है इस मुल्क।
हल नहीं है, ठीक है।
हाँ जी।
मैं टॉपिक पे दोबारा आता हूँ, फिर आपका काफ़ी टाइम लिया। मुझे ये बताएं, इंडिया में iPHONE-14 की मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है, वहाँ के अवाम को इसका फ़ायदा होगा कि नहीं?
हम्म ओ भाईजान वहाँ पे तो गाड़ियों की पता नहीं कितनी देर की मैन्युफैक्चरिंग हो चुकी है, ठीक है ना। यहाँ पे तो पाकिस्तान में हमारी जो गाड़ियाँ आती हैं, पाकिस्तान की गाड़ी कोई नहीं आती, ये कोई है ही नहीं है, इस चीज़ की वैल्यू कोई नहीं।
तो उसकी क्या वजह, वहाँ पे ये सब कुछ क्यों हो रहा है, क्या वजह?
यार जो इंडिया है ना तकरीबन जो ना हमारे से ऊपर ही है, मुझे तो ये पता है
वो ठीक है ऊपर है, वजह क्या है उसकी?
यार। उस
और वहाँ पे रूल एंड रेगुलेशन है कोई,
नहीं नहीं कोई रूल रेगुलेशन नहीं है उसमें, इतनी कोई खास जो ना उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन वो है कि वो सिस्टम जो है ना अपनी पावर है उनमें, हमारे से ज़्यादा जो है ना पावर है, लेकिन जो है ना ये हमारा मुल्क जो है ना पता नहीं कैसे ठीक होगा, मुझे नहीं पता यार।
तो फिर क्या वजह? कैसे ठीक होगा। चले, अच्छा लगा आपसे बात कर।
अभी जो है ना नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह ताला देखना, खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे कोई और चीज़ आ जाए, ये दो लाख रुपया टैक्स भर देंगे और हम भरेंगे। हमारी हम भी ऐसे हैं और हम अभी हमारी हुकूमत भी ऐसी।
ज़ाहिर बात है जैसी अवाम होगी वैसे ही हुक्मरान होंगे। चले बहुत शुक्रिया, आइए किसी और से बात करते हैं। जी तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, पाकिस्तानी अवाम की राय आप तक पहुंचाई, ख़ास तौर पे जो मोबाइल बिजनेस करते हैं, मोबाइल्स का बिजनेस करते हैं, उन लोगों की बातें आप तक पहुंचाई। और अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन इस हवाले से बात की जाए तो मैं ये समझता हूँ कि अगर इंडिया में iPHONE-14 की मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही है, उससे इंडिया की आवाम को तो फ़ायदा होगा ही होगा, लेकिन साथ ही साथ उनके जो कंट्री है उसके लिए भी काफ़ी रेवेन्यू जनरेट होगा। इसके अलावा टैक्स रेट काफ़ी कम होगा, जब जिस कंट्री में ज़ाहिर बात है कोई चीज़ प्रोडक्ट होगी जो प्रोड्यूस होगी तो उस पर टैक्स कम लगेगा एज़ कंपेयर टू जब हम कहीं से इंपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान को भी चाहिए कि वो टेक्नोलॉजी पर अपना फोकस करे और इन कंपनीज़ को ऐसा अपना पैकेजेस दें जिसकी वजह से वो यहाँ पर आएँ, अपना प्लांट लगाएँ, मैन्युफैक्चरिंग करें और पाकिस्तान की आवाम को फ़ायदा मिले, पाकिस्तान की आवाम को टैक्स कम पे करने पड़े इन चीज़ों के हवाले से। और अगर बात की जाए टेक्नोलॉजी की तो फिर टेक्नोलॉजी में भी डेफिनेटली जब इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग होगी तो वो पूरी दुनिया में टेक्नोलॉजी के हवाले से भी जाना जाएगा। ये आज की वीडियो थी, आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।
देखिए वीडियो ख़त्म हो गया और पता नहीं टैक्स से निजात मिलेगी कि नहीं अगर वहाँ पर भी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो गई तो, इसकी कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि देखिए पॉलिसीज़ बनाना है सरकार को और सरकारों, वहाँ की सरकारें जो हैं वो अपना जेब भरने में लगी रहती हैं, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है। अब आते हैं इंडिया पर। देखिए इंडिया में iPHONE-14 बनने का क्या मतलब है? बनने का मतलब ये है कि यहाँ पर पहले नंबर पे लोगों को रोजगार मिलेगा, दूसरे नंबर पे यहाँ का पैसा यहीं की इकॉनमी में सर्कुलेट होगा, तीसरा जो चीजें इन्वेस्टमेंट होगी यहाँ पर उसका फायदा देश की इकोनॉमी को भी मिलेगा और यहाँ के लोगों को भी मिलेगा। चौथा फायदा कि रेट बहुत कम है। भाई जब हमारे यहाँ चीजें बनेंगी, टैक्स इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगेगी, इंपोर्ट टैक्स नहीं लगेगा, जाहिर सी बात है कि चीज जो है, माल जो है वो सस्ता होगा। पांचवी चीज कि यहाँ के लोग भी जो इंडस्ट्री जब ग्रो करेगी तो लोग समझेंगे कि भाई मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग तो और भी कई कंपनियां सैमसंग और एप्पल के अलावा भी जो हमारी लोकल कंपनीज है वो भी ग्रो करेंगे, उनको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, कंपटीशन देखने को मिलेगा और बाकी सारी चीजें। तो कुल मिलाकर मतलब फायदा ही फायदा है। अब देखिए पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं होता? पाकिस्तान में ऐसा इसलिए नहीं होता कि आपकी सरकार में प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, वो नहीं, प्रॉब्लम और भी है। प्रॉब्लम आपके यहाँ है कट्टरवाद, कब किस पर ब्लास्फेमी का लॉ लगाकर लिंचिंग कर दी जाए श्रीलंका वाले बंदे की तरह, इसका कोई भरोसा विदेशी कंपनियों को नहीं है। इसका कोई भरोसा नहीं है कि उनका जो इन्वेस्टमेंट है उनकी वो यहां पर सिक्योर है, सेफ है। उन्हें बिल्कुल इस बात का भरोसा नहीं है कि वो जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उससे उनको रिटर्न भी मिलेगा, ऐसा ना हो कि पूरा पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट ही डूब जाए।
उनको बेसिकली भरोसा नहीं है आप पर, ना आपकी सरकार पर, ना आपकी आवाम पर, ना आपकी पॉलिसीज पर। ये भरोसा इसलिए नहीं है क्योंकि आप कट्टरवाद को सपोर्ट करते हुए पूरी दुनिया जानती है। आप भले इसको डिनाई करते रहो कि आप आतंकवादियों को सपोर्ट नहीं करते, आप टेररिज्म को सपोर्ट नहीं करते, लेकिन अपनी जमीन का इस्तेमाल हो रहा है इस पर, तभी तो सारी दुनिया देख रही है कि क्या हो रहा है। तो जब तक आप इस कट्टरवाद, इंडिया के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर, ये सारी चीजें नहीं छोड़ोगे, तब तक आपका भला नहीं होगा और इसी तरह रसातल में आपका देश चला जाता रहेगा। इंडिया के लिए यह बहुत बड़ी बात है और धीरे धीरे आप देखिएगा चाइना से सारी मैन्युफैक्चरिंग इधर शिफ्ट हो रही है, वो चाहे एप्पल की हो, चाहे सैमसंग की हो, चाहे और भी कई सारी चीजें हैं। मतलब मैं लिस्ट गिनाने बैठूं तो शायद सैकड़ों चीजों की लिस्ट हो जाएगी जो यहां पर आ रही। आगे आने वाले वक्त में सेमीकंडक्टर का बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग का हब इंडिया बनने जा रहा है, बहुत बड़ा हब। और सेमीकंडक्टर में हम यहां से दुनिया भर को सप्लाई करेंगे। ये कोई छोटा मोटा काम नहीं होगा, देखिएगा अगले पांच से छह साल में। तो भारत की बल्ले बल्ले है और पाकिस्तान तो खैर अब क्या कहूं मैं इस पर। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।